हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ Biology के chapter the fundamental unit of life का टॉपिक Cell Organelles. देखा जाए तो ये टॉपिक हम अपने प्रीवियस सेशन से पढ़ते हुए आ रहे हैं। इनफैक्ट प्रीवियस लेक्चर में हमने दो Cell Organelles को डिस्कस कर भी लिया था। कौन-कौन से? Endoplasmic reticulum and Golgi body. तो अब बारी आती है दो और नए Cell Organelles को पढ़ने की, और इसीलिए आज के इस सेशन में हम बात करेंगे mitochondria & lysosomes की। और यही तो है हमारे आज के इस सेशन का टारगेट। होपफुली आप सभी को समझ में आया होगा। तो अब एक काम करते हैं, अपने टारगेट को अचीव करने के लिए आइए हम करते हैं अपने सेशन की शुरुआत। So this is Vibhuti Khare, welcome to definitesuccesspathshala, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको प्रोवाइड करवाई जाती है एकदम क्वालिटी एजुकेशन, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर एक चीज़ डेफिनेट है और वो है आप सभी की सक्सेस। तो इसी अच्छी बात से हम शुरू कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पर हम बात करेंगे दो और नए Cell Organelles की, mitochondria & lysosomes की। क्लियर? चलो तो आज के इस सेशन की कहानी को शुरू किया जाए। किसके साथ? Mitochondria के साथ। सबसे पहले बेटा अपन mitochondria की कहानी पढ़ लेंगे, फिर जब इसकी कहानी पूरी हो जाएगी फिर अपन बात करेंगे lysosomes की, उसकी भी कहानी अपन देख लेंगे। ठीक है। अच्छा, अब मेरी बातों को एकदम ध्यान से सुनते जाना तो तुम्हें अपने आप सब कुछ समझ में आता जाएगा। ठीक है। क्या तुम्हें पता है कि mitochondria को हम बोलते हैं power house of the cell? मैं लिख देती हूँ कि इसे हम बोलते हैं power house of the cell. देखो, ये बात सच है कि अभी तक हमने इस पूरे चैप्टर में अभी तक mitochondria के बारे में कुछ भी नहीं पढ़ा है। हमने इस चैप्टर में अभी तक बहुत कुछ पढ़ा है, जैसे कि cell wall, cell membrane, prokaryotic and eukaryotic cells, nucleus, cytoplasm, Golgi body, ERs, बहुत कुछ पढ़ा है, लेकिन mitochondria के बारे में अभी तक हमने कुछ नहीं पढ़ा। कोई दिक्कत की बात नहीं है, आज पढ़ लेंगे, अभी के अभी पढ़ लेंगे। लेकिन पढ़ने के पहले यहाँ पर जो मैंने लिख दिया है ना कि mitochondria को हम बोलते हैं power house of the cell, इसको सुनने के बाद, देखने के बाद, पढ़ने के बाद तुम्हारे दिमाग में क्या ख्याल आया कि अगर मैम बोल रही हैं कि mitochondria क्या होता है, power house of the cell, तो इसका मतलब क्या तुमने निकाला या क्या तुम्हारे दिमाग में क्या आया? कहीं ना कहीं तुम्हारे दिमाग में आया होगा कि शायद सेल को एनर्जी मिलने वाली है इस सेल ऑर्गेनल से, mitochondria से। बेटा यहाँ पर पावर का मतलब क्या है? एनर्जी है, है ना। तुम वो इलेक्ट्रिसिटी वाली पावर मत समझ लेना, यहाँ पर पावर का मतलब है एनर्जी।
तो इसको पढ़ करके डेफिनेटली तुम्हारे दिमाग में ख्याल आया होगा कि यार हो सकता है कि आ, सेल को उसकी एनर्जी कहाँ से मिलने वाली है, इसी सेल ऑर्गेनल से, mitochondria से। या कुछ बच्चों के दिमाग में ये भी आया होगा कि सेल के अंदर एनर्जी कहाँ बनने वाली है, कहाँ एनर्जी सिंथेसाइज होने वाली है, तो इसी के अंदर, mitochondria के अंदर। यानी कि एनर्जी का प्रोडक्शन कहाँ होने वाला है, एनर्जी कहाँ से मिलने वाली है सेल को, mitochondria से। और शायद इसीलिए मैम इसको बोल रही हैं कि ये क्या है, power house of the cell. अगर ये चीज तुम्हारे दिमाग में आई है जो मैंने अभी भी तुमसे बोली, तो बेटा तुम बिल्कुल सही डायरेक्शन में जा रहे हो, तुम्हारा दिमाग बिल्कुल सही डायरेक्शन में गया है। अब बस उसी डायरेक्शन को मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ कि हम क्यों बोल रहे हैं इसको power house of the cell. लेकिन ये एक्सप्लेन करने के पहले आ, सबसे पहले अपन mitochondria का शेप, उसका स्ट्रक्चर है ना, अंदर क्या है उसके क्या नहीं है, सबसे पहले अपन वो समझ लेते हैं, तब तो फिर हमें ये समझ में आएगा। ठीक है, सुनो, तो जब हम एक सेल को, अच्छा कौन से सेल को, प्रोकैरियोटिक या यूकैरियोटिक? बेटा अपन Cell Organelles पढ़ रहे हैं, मेम्ब्रेन बाउंड Cell Organelles. तो अगर हमें इनको देखना है ना, तो हमारे पास क्या होना चाहिए, एक यूकैरियोटिक सेल होना चाहिए जिसको कि हम माइक्रोस्कोप से देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, तभी हमको ये दिखने वाले हैं, वरना तो प्रोकैरियोटिक सेल में बेटा कुछ होता कहाँ है देखने के लिए, है ढंग का मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस तक तो होता नहीं है, न्यूक्लियोइड लेकर के घूमता रहता है वो यहाँ से वहाँ। तो हमारे पास सबसे पहले होना चाहिए एक बेहतरीन सा यूकैरियोटिक सेल, चाहे प्लांट सेल हो, एनिमल सेल हो, कुछ भी क्यों ना हो, बस तुम ध्यान रखो कि तुम्हारे पास होना चाहिए एक यूकैरियोटिक सेल। तो जब तुम एक यूकैरियोटिक सेल को माइक्रोस्कोप के नीचे रख करके देखोगे और उसके साइटोप्लाज्म में जब तुम ढूंढने की कोशिश करोगे ये mitochondria को, तो तुम्हें इनका शेप समझ में आएगा। पता है इनका शेप कैसा होता है? बड़ा मतलब मज़ेदार सा होता है, रॉड लाइक होता है, रॉड लाइक। ये देखो कुछ इस तरीके से, जैसे रॉड ऐसे बनती है ना, अ, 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 ये देखो ऐसे rod like, R O D, rod like structure. ये दिख रहा है? ये देखो आपको माइक्रोस्कोपिक पिक्चर्स ही दिखाई जा रही हैं mitochondria की। ये देखो ना रॉड जैसा, ये ये कुछ किताबों में इसको सॉसेज शेप्ड भी बोला जाता है। वो तुमने खाया है हॉट डॉग? अगर नहीं खाया है हॉट डॉग कोई चिंता की बात नहीं है, आ, देखा तो होगा, ज़रूरी नहीं कि अपन हर चीज़ खा ही लें, है ना। जो वेजिटेरियंस हैं ऑब्वियसली उन्हें नहीं खाया होगा, मैंने भी नहीं खाया, पर देखा तो है मैंने। हॉट डॉग में क्या होता है, दो ब्रेड के स्लाइस होते हैं, उनके बीच में एक सॉसेज रखा होता है, I guess वो मीट का बना होता है, है ना। तो वो तुमने देखा होगा, उसका सॉसेज देखा होगा, ऐसा कुछ दिखता है वो ऐसा, लाइक दिस. ये अगर देखा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं देखा है तो बेटा अभी जाकर के दो मिनट Video को पॉज करो, <laughs> गूगल पे जाकर के सर्च करो कि भैया सॉसेज क्या होता है, तुम्हें उसका जो शेप है वो समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो आ, कई किताबों में ये भी लिखा होता है कि भाई इसका जो शेप है वो कैसा होता है, सॉसेज जैसा। बस तुम्हें यहाँ पर शेप समझाने की बात, मतलब कोशिश की जा रही है तुम्हें कि किसी तरीके से तुम्हें mitochondria का शेप समझ में आ जाए। रॉड जैसा दिखेगा या सॉसेज जैसा इसका शेप होता है, लाइक that. तो बड़ा अच्छा सा जो है ना तुम्हें इसका शेप देखने को मिलता है। ठीक है, अब आप बोलोगे कि मैम नंबर भी बता दो कि एक सेल में कितने mitochondria होते हैं, तो बेटा वो तो वेरी करेगा डिपेंडिंग अपॉन की आ, सेल की रिक्वायरमेंट कितनी है एक mitochondria को लेकर के। मान लें कि आप ऐसा समझो कि जैसे कि एक सेल है, ठीक है, आ, उसके अंदर एनर्जी रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है, समझना ध्यान से। एक सेल जिसके अंदर एनर्जी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है, वो सेल बोलेगा कि यार बाकी जाएं, मैं जो हूँ ना मुझे तो ज़्यादा एनर्जी चाहिए है। तो उस सेल के अंदर क्योंकि ज़्यादा एनर्जी की डिमांड है, रिक्वायरमेंट है, इसलिए उसके अंदर उसके साइटोप्लाज्म में mitochondria का नंबर तुम्हें ज़्यादा देखने को मिलेगा। स्पर्म जानते हो, स्पर्म मेल गैमीट, पहले भी अपन बात कर चुके हैं, आपकी एनसीईआरटी बुक में भी जो पिक्चर है उसकी मैंने दिखाई थी आपको प्रीवियस लेक्चर्स में। तो स्पर्म के लिए मैंने आपको बताया था कि स्पर्म जो कि एक मेल गैमीट है उसको आ, मेल बॉडी से बाहर निकलना पड़ता है ऑब्वियसली, है ना। और फीमेल बॉडी में जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट होता है उस ट्रैक्ट में ऐसे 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 स्विम करके फीमेल जो गैमीट है ओवम उस तक पहुंचना पड़ता है। मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? स्पर्म जो कि एक मेल गैमीट है उसको मेल की बॉडी से बाहर निकलना पड़ता है, फीमेल की बॉडी में जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट होता है उसमें मस्त ऐसे स्विम करते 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 उसको फीमेल गैमीट डेस्टिनेशन मतलब कि ओवम तक पहुंचना पड़ता है, तब जाकर के स्पर्म एंड ओवम का फ्यूजन होता है जिसको अपन बोलते हैं फर्टिलाइजेशन। तब जाकर के हम बनता है क्या, जाइगोट। और जब वो जाइगोट बनेगा उससे बनेगा एम्ब्रियो, एम्ब्रियो से फर्दर ग्रो करेगा, डेवलप करेगा फीटस, और फीटस फिर एक फुल टर्म बेबी में ग्रो कर जाता है। मतलब कि नए जीवन की जो शुरुआत है वो अल्टीमेटली कहाँ से होगी, जाइगोट से ही होगी। और जाइगोट तभी बनेगा जब स्पर्म एंड ओवम का फ्यूजन होगा। ये फ्यूजन, ये फर्टिलाइजेशन तभी होगा जब स्पर्म फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में स्विम करते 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 अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचे। इसका मतलब क्या, स्पर्म को मूव करना है, उसको मूवमेंट करना है, तो मूवमेंट का मतलब क्या है, उसको ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट है कि नहीं। फिर तो डेफिनेटली स्पर्म के साइटोप्लाज्म में, बेटा स्पर्म क्या है, एक सेल ही तो है, गैमीट है, एक सेल ही तो है, तो उसके अंदर mitochondria गजब होगा।
तो शेप के बारे में तुमको मैंने बता दिया कि रॉड जैसा होता है, सॉसेज शेप्ड होता है, ठीक है। नंबर वेरी करेगा सेल टू सेल, है ना, डिपेंडिंग अपॉन की सेल की रिक्वायरमेंट क्या है एनर्जी को लेकर के। अगर ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट है सेल में तो फिर mitochondria ज़्यादा होंगे, और अगर ज़्यादा खास नहीं है एनर्जी की रिक्वायरमेंट सेल में तो mitochondria कम होंगे, एक दो भी हो सकते हैं, ठीक है। शेप समझ में आ गया, नंबर समझ में आ गया। अब एक काम करते हैं, स्ट्रक्चर समझ लेते हैं, ये कैसा होता है स्ट्रक्चर mitochondria का। अच्छा, एक चीज़ मुझे तुमको और बतानी है, प्लूरल होता है mitochondria और सिंगुलर होता है माइटोकॉन्ड्रियन। लिखा भी होगा यहाँ पर, देखो माइटोकॉन्ड्रियन मतलब बेटा ये है एक माइटोकॉन्ड्रियन, और यहाँ पर देखो तुमको कितने सारे दिख रहे हैं, एक दो तीन चार, तो ये प्लूरल क्या हो जाएगा, mitochondria. यूजुअली हमको लगता है कि mitochondria ही है क्या एक सिंगुलर वर्ड, लेकिन ऐसा नहीं है। mitochondria एक प्लूरल वर्ड है, सिंगुलर होता है माइटोकॉन्ड्रियन। बोलचाल में हम क्या करते हैं, mitochondria mitochondria बोल बोल के अपनी आदत खराब कर लेते हैं, लेकिन वो एक्चुअली क्या है, माइटोकॉन्ड्रियन। प्लूरल अगर बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रियन होंगे तो अपन क्या बोलेंगे, mitochondria, ठीक है। चलो अब इंग्लिश छोड़ करके <laughs> अपन बात करते हैं किसकी, इसके स्ट्रक्चर की, ठीक है। तो देखो ऐसा है कि इसका जो स्ट्रक्चर है आ, उसको समझने के लिए तुम्हें ये समझना होगा कि इसकी जो वॉल होती है या कवरिंग समझ लो, इसकी जो कवरिंग होती है वो दो मेम्ब्रेन्स की बनी होती है, obviously outer membrane and inner membrane. जैसे कि अपन नहीं बोलते कि न्यूक्लियस का जो जो उसकी कवरिंग है, है ना, न्यूक्लियस का जो उसका कवर है, जो उसका एनवलप है, जो उसकी कवरिंग है, वो दो लेयर्स की बनी होती है, outer layer and inner inner layer. वैसे ही माइटोकॉन्ड्रियन का अंदर से कैसा नज़ारा होता है, उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, उसको समझने के लिए हमने क्या पढ़ा कि माइटोकॉन्ड्रियन की जो कवरिंग होती है, जो उसका कवर है, वो एक्चुअली दो बना होता है दो मेम्ब्रेन्स का। जो मेम्ब्रेन बाहर होगी <laughs> उसको अपन क्या बोलेंगे, आउटर मेम्ब्रेन। जो अंदर होगी उसको अपन क्या बोलेंगे, इनर मेम्ब्रेन। अच्छा, आउटर मेम्ब्रेन के लिए आपकी एनसीईआरटी एक बहुत बढ़िया बात बोलती है कि माइटोकॉन्ड्रियन की जो आउटर मेम्ब्रेन होती है ना, वो पोरस होती है। पोरस का मतलब क्या है कि आउटर मेम्ब्रेन पर पाए जाते हैं पोर्स, कंटिन्यूअस नहीं होती आउटर मेम्ब्रेन माइटोकॉन्ड्रियन की, पोर्स प्रेजेंट होते हैं। इसलिए एनसीईआरटी बोलती है कि देखो पोरस है आउटर मेम्ब्रेन, ठीक है। वहीं जो इनर मेम्ब्रेन है उसकी तो क्या बोलें, इनर मेम्ब्रेन जो होती है ना बेटा माइटोकॉन्ड्रियन की, असल असली खेल तो उसी का होता है। क्यों? माइटोकॉन्ड्रियन की जो इनर मेम्ब्रेन होती है वो ना आ, बहुत ज़्यादा फोल्ड हो जाती है। मैं ना ड्रॉ करके बताती हूँ तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा। ये देखो, ये हो गई आउटर मेम्ब्रेन, ठीक है। और जैसा कि एनसीईआरटी ने बोला है कि भैया पोरस होती है, तो अपन एक काम करते हैं, यहाँ पर कुछ पोर्स भी बना देते हैं, अरे कलर चेंज हो जाओ भाई। हम्म, ये दिख रहा है पोर्स। इन पोर्स को पता है अपन क्या बोलते हैं? पोरेंस बोलते हैं, पोरेंस। पर वो आपकी एनसीईआरटी में नहीं दिया है, इसलिए मैं नहीं लिखवा रही हूँ, बस बता दिया है मुंह से, याद रख सको तो रख लेना, है ना। बाकी हाँ, एनसीईआरटी में इतना ज़रूर लिखा है कि ये आउटर मेम्ब्रेन जो है वो कंटिन्यूस नहीं होती है, पोर्स होते हैं, और इसीलिए क्या हो जाती है, पोरस हो जाती है ना। तो यहाँ पर हम लिख भी देते हैं कि this is porous outer membrane, ठीक है। अब देखना इनर मेम्ब्रेन को, बड़ी मतलब खास होती है वो, ये देखना, ये दिख रही है इनर मेम्ब्रेन लाइक दिस, ये देखो फोल्डेड है ना, ये देखो ना फोल्डेड है भाई। तुम आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन को तुम खुद कंपेयर कर लो। आउटर मेम्ब्रेन में तुमको एक भी फोल्ड नहीं मिलेगा, वहीं तुम ये देखो अंदर वाली मेम्ब्रेन को कितनी फोल्डेड है, ये दिख रहा है तुमको फोल्ड इसके, ये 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 इसीलिए खास है, पता है क्यों? क्योंकि ये जो फोल्डिंग्स तुमको दिख रही हैं इनर मेम्ब्रेन की, इन फोल्डिंग्स को अपन एक स्पेशल नाम देते हैं। मतलब ये फोल्डिंग्स इतनी स्पेशल हैं कि इनको हम अलग से नाम ही दे देते हैं। क्या नाम देते हैं? क्रिस्टे। क्रिस्टे बेटा, सिस्टर्ने नहीं, सिस्टर्ने तो क्या होता है, वो मेम्ब्रेन बाउंड वेसाइकल्स होते हैं चपटे चपटे से, जो पैरेलली अरेंज्ड होते हैं ना, जो अपन ने गोल्जी अपरेटस में देखा था उसके स्ट्रक्चर में, वो सिस्टर्ने है। यहाँ पर मैं बोल रही हूँ क्रिस्टे, यहाँ पर मैं बोल रही हूँ क्रिस्टे कि आउटर मेम्ब्रेन पोरस है, इनर मेम्ब्रेन बहुत ज्यादा फोल्ड हो जाती है, और इन्हीं फोल्ड्स को या इन्हीं फोल्डिंग्स को हम क्या बोलते हैं, क्रिस्टे बोलते हैं। So these foldings are known as cristae, ठीक है, क्रिस्टे बोलते हैं, क्रिस्टे। बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट कि इनर मेम्ब्रेन की जो फोल्ड्स, जो फोल्डिंग्स हैं, इनको अपन क्या बोलेंगे, क्रिस्टे बोलेंगे, ठीक है। ये है inner membrane, this one is inner membrane, ठीक है। अब देखो वही वाली बात है कि कवरिंग जो है माइटोकॉन्ड्रियन की, वो दो मेम्ब्रेन की बनी है, आउटर और इनर, तो डेफिनेटली इनके बीच में कुछ ना कुछ तो स्पेस होगा, वो आपको दिख भी रहा है ना। ये देखो, ये आउटर मेम्ब्रेन, ये इनर मेम्ब्रेन, इनके बीच में स्पेस है। तो बेटा इस स्पेस को अपन आउटर चैम्बर बोलते हैं। ये जो स्पेस दिख रही है आपको, ये वाली आउटर चैम्बर, आउटर चैम्बर, ठीक है। और ये जो इनर मेम्ब्रेन ने जो अपने फोल्ड्स बनाए हैं, जो क्रिस्टे बनाए हैं, क्रिस्टे के बीच में भी तो आपको ये स्पेस दिख रही होगी ना। मैं इसको हाईलाइट कर देती हूँ, ये देखो, ये दिख रही है स्पेस, ये वाली, इनर मेम्ब्रेन के जो फोल्ड्स हैं जिनको अपन क्रिस्टे बोल रहे हैं, तो इन क्रिस्टे के बीच में भी तो आपको ये स्पेस दिख रही होगी ना, ये वाली, इसको अपन बोल देते हैं इनर चैम्बर। क्या बोल देते हैं बच्चों? Inner chamber. This one is inner chamber. इस पिक्चर में शायद आपको और क्लियर हो जाए। ये देखो, ये आपको ब्राउन कलर की आउटर मेम्ब्रेन दिख रही है, ये जो फोल्ड्स आपको दिख रहे हैं ये किसके हैं? इनर मेम्ब्रेन के हैं। इनर मेम्ब्रेन के आपको ये फोल्ड्स दिख रहे हैं, इन्हीं फोल्ड्स को अपन क्या बोलते हैं? क्रिस्टे बोलते हैं। ये देखो क्रिस्टे बोलते हैं, ठीक है। आउटर और इनर मेम्ब्रेन, सॉरी आउटर और इनर मेम्ब्रेन के बीच में आपको ये खाली जगह दिखाई दे रही होगी, मतलब स्पेस नजर आ रही होगी, खाली नहीं होती है, फ्लूइड भरा रहता है इसमें, है ना, लेकिन स्पेस दिख रही होगी आपको। इस स्पेस को अपन बोलते हैं आउटर चैम्बर, ठीक है। और ये जो आपको जगह दिख रही है इन क्रिस्टे के बीच में, जहां पर ये देखो ब्लू ब्लू सा जो कुछ फ्लूइड है वो भरा हुआ है, इस स्पेस को अपन बोलते हैं इनर चैम्बर। और इस इनर चैम्बर में बेटा भरा होता है mitochondria का मैट्रिक्स, जिसको अपन बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स। फ्लूइड ही भरा रहता है, है ना। ये जो इनर चैम्बर है ना, इनर चैम्बर बोले तो इन क्रिस्टे के बीच में जो आपको स्पेस दिख रही है उस स्पेस को अपन बोलते हैं क्रिस्टे, ओह, उस स्पेस को अपन बोलते हैं <laughs> इनर चैम्बर। और इनर चैम्बर में जो फ्लूइड भरा होता है उसको अपन बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स। अब इस मैट्रिक्स की खास बात क्या होती है बेटा, कि यहां पर पाए जाते हैं डीएनए, आरएनए एंड राइबोसोम्स। अब आप बोलोगे कि मैम एक मिनट, न्यूक्लियस जब हम पढ़ रहे थे तो वहां पर आपने बताया था कि न्यूक्लियस के अंदर होते हैं डीएनए, आरएनए हैं और राइबोसोम्स भी, लेकिन यहां पर तो आपने बोल दिया कि ये तो क्या है, ये तो सेल ऑर्गेनल है। माइटोकॉन्ड्रियन का जो माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स होता है उसमें डीएनए, राइबोसोम्स और आरएनए, ये कैसे पॉसिबल है? अरे यही तो खास बात है, इसको हल्के में मत लेना माइटोकॉन्ड्रियन को, ये बहुत भारी चीज है, ये बहुत तगड़ी चीज है। पहली बात तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसको अपन क्या बोलते हैं, power house of the cell. ये खास बात है इसकी, क्योंकि एक सेल में एनर्जी कहाँ बनने वाली है, एक सेल को डिफरेंट, uh, केमिकल एक्टिविटीज परफॉर्म करने के लिए एनर्जी कहाँ से मिलने वाली है? अरे यहीं से तो मिलने वाली है, तभी तो बोल रहे हैं power house of the cell. उसके अलावा क्या कि इसके पास इसका खुद का डीएनए, आरएनए और राइबोसोम्स होते हैं। mitochondria बोलता है, अ, न्यूक्लियस से कि देखो भैया तुम्हारे पास होंगे, तुम्हारे डीएनए, आरएनए, राइबोसोम्स सब होगा तुम्हारे पास, लेकिन मैं भी कम नहीं हूँ, मेरे भी मैट्रिक्स में क्या है, डीएनए है, आरएनए है, राइबोसोम्स है। समझे? ये एक बहुत खास बात है बेटा, ये बहुत खास बात है, इसको ध्यान रखना है, सवाल बन जाते हैं इसके ऊपर, आपकी एनसीईआरटी बुक में भी लिखा हुआ है।
ठीक है, तो स्ट्रक्चर तुमको ऊपर ऊपर से समझ में आ गया कि जो कवरिंग है वो बनी होगी दो मेम्ब्रेन की, आउटर और इनर वन। आउटर मेम्ब्रेन को एनसीईआरटी बोल रही कि ये क्या है, पोरस है क्योंकि पोर प्रेजेंट होते हैं। इनर मेम्ब्रेन हाईली फोल्डेड होती है और इन्हीं फोल्ड्स या फोल्डिंग्स को हम क्या बोलते हैं, क्रिस्टे बोलते हैं। आउटर और इनर मेम्ब्रेन के बीच में स्पेस होती है और इनर मेम्ब्रेन के जो फोल्ड्स जिनको अपन क्रिस्टे बोल रहे हैं, उन क्रिस्टे के बीच में जो स्पेस है उसको अपन क्या बोलते हैं, इनर चैम्बर बोलते हैं। इस इनर चैम्बर में जो फ्लूइड भरा होता है उसको अपन बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स, जिसमें कि होते हैं डीएनए, आरएनए एंड राइबोसोम्स। ठीक है, चलो अब यहाँ पर इसकी अकरेंस बताई गई है कि ये जो mitochondria है ये एग्जैक्टली कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। It is a rod shaped structure found in cytoplasm of all eukaryotic cells except कौन है, मैमेलियन आरबीसीज। हमारी जो आरबीसीज होती है ना वो बिल्कुल मोह माया से दूर होती है। वो बोलती है कि भैया एट मैच्योरिटी हम अपना न्यूक्लियस भी खो देंगे और हमें माइटोकॉन्ड्रियन की भी जरूरत नहीं है। तो सारे यूकैरियोटिक सेल्स में पाया जाएगा एक्सेप्ट मैमेलियन आरबीसीज। उसके अलावा they are also absent in prokaryotes, वो तो अपन को पता ही है, है ना। चलो, The mitochondria, singular mitochondrion, are visible under a light microscope as a small spheres या short rod, rods distributed in the cytoplasm. अब बारी आती है स्ट्रक्चर की। The mitochondria are usually sausage shaped but may be spherical. Spherical भी हो सकते हैं, ओवल भी हो सकते हैं, सिलेंड्रिकल मतलब तो वही हो गया, फिलामेंटस और इवन ब्रांच्ड भी हो सकते हैं। अब आप बोलोगे कि मैम ये भी, ये भी, ये भी हो सकता है, तो फिर हम याद क्या रखें? तुम तो सिर्फ rod shaped and sausage shaped याद रख लो, तुम्हारे लिए इनफ है। ठीक है। Each mitochondrion is bounded by a double membrane envelope. The inner membrane is selectively permeable. जैसे कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन नहीं होती है कि चुन चुन के चीजों को सेल के अंदर आने देगी, सेल के बाहर जाने देगी अपने थ्रू। और सेल वॉल क्या होती है, बिंदास, कोई भी आए सेल के अंदर, कोई भी बाहर जाए, उसको कोई मतलब नहीं होता। ठीक वैसे ही माइटोकॉन्ड्रियन की जो आउटर मेम्ब्रेन है ना, वो बिल्कुल ऐसे ही होती है, वो लेस परमीएबल होती है। आउटर मेम्ब्रेन बोलती है कि अरे क्या है, ठीक है, जिसको जाना है जाए, मुझे मतलब नहीं है। वहीं जो इनर मेम्ब्रेन होती है जो कि क्रिस्टे बनाती है, वो सिलेक्टिवली परमीएबल होती है। तो outer membrane is less permeable, inner membrane is more permeable. नहीं, मैंने उल्टा बोल दिया, तुम बस इतना याद रख लो कि इनर मेम्ब्रेन जो होती है ना वो सिलेक्टिवली परमीएबल होती है। ठीक है, <laughs> चलो। And is thrown numerous folds, these folds increase the surface area. अच्छा बोलोगे कि मैम ये जो क्रिस्टे हैं, ये जो फोल्ड्स हैं, इनका क्या सिग्निफिकेंस होता है? तो देखो आपकी एनसीईआरटी क्या बोलती है। एनसीईआरटी बोलती है कि these folds increase surface area for ATP generating chemical reactions. अब आप बोलोगे कि मैम ये एटीपी जनरेटिंग केमिकल रिएक्शंस तो छोड़ो, हमें तो ये एटीपी का ही मतलब समझ में नहीं आया। बेटा एटीपी क्या होता है ना, मॉलिक्यूल्स होते हैं। पहली बात तो इनका फुल फॉर्म क्या होता है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ठीक है, यहाँ पे लिखा भी होगा एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट एटीपी का फुल फॉर्म होता है। ये एक्चुअली क्या होता है, मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनके अंदर एनर्जी जाकर के स्टोर कर दी जाती है। mitochondria के अंदर बेटा बनती है एनर्जी, सर्टेन केमिकल रिएक्शंस के थ्रू। क्या होंगी वो अभी मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। अभी के लिए इतना समझ लो कि हाँ, mitochondria के अंदर क्या होती है, सर्टेन रिएक्शंस होती है जिसके कारण एनर्जी बनती है, और वही एनर्जी इन एटीपी मॉलिक्यूल्स के अंदर स्टोर कर दी जाती है। जैसे कि अपन के घर में भी नहीं ग्रोसरी अपन शॉपिंग करके आते हैं, सपोज अपन चावल लेकर के आए हैं तो मम्मी आके क्या करेंगी, उस चावल को डब्बों में स्टोर कर देंगी। वैसे ही mitochondria के अंदर जो एनर्जी बन रही है उस एनर्जी को एटीपी मॉलिक्यूल्स में स्टोर कर लिया जाता है, और फिर जब भी सेल को आ, किसी काम के लिए, किसी एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी तो उसी एटीपी मॉलिक्यूल से बोलेंगे कि ओ भैया तुम्हारे अंदर एनर्जी है ना, लाओ हमको ला के दो। तो एटीपी मॉलिक्यूल से फिर वो एनर्जी तोड़ करके डिराइव कर ली जाएगी, और इसीलिए अपन एटीपी को बोलते हैं energy currency of the cell. Mitochondria को अपन बोलते हैं power house of the cell, क्योंकि पावर तो यहीं से, एनर्जी तो यहीं से आने वाली है सेल में। और एटीपी को अपन बोलते हैं energy currency of the cell, कि एनर्जी की जो करेंसी है ना वो कहाँ से आएगी सेल के पास, एटीपी के साथ, एटीपी के पास से। क्यों? क्योंकि एटीपी मॉलिक्यूल्स में एनर्जी स्टोर होती है। जब भी किसी सेल को एनर्जी चाहिए होती है काम करने के लिए तो वो सबसे पहले ढूंढता है कि हे भगवान एटीपी कहाँ गया। जैसे कि अपन कुछ भी शॉपिंग करनी होती है, सबसे पहले अपन अपना पर्स, अपना वॉलेट चेक करते हैं कि भैया पर्स कहाँ है, वॉलेट कहाँ है, क्योंकि पर्स और वॉलेट के अंदर ही क्या होता है, पैसा होता है। तो सबसे पहले एटीपी मॉलिक्यूल्स को ढूंढा जाता है, क्यों? क्योंकि उन्हीं में होती है एनर्जी। ठीक है, चलो, these folds are called cristae. ये देखो यहाँ पर और आपको क्लियरली नजर आ रहा होगा, ये आउटर मेम्ब्रेन हो गई ब्राउन वाली, येलो वाली क्या हो गई इनर मेम्ब्रेन, दोनों के बीच में आपको स्पेस दिख रहा होगा। इनर मेम्ब्रेन के आपको फोल्ड्स दिख रहे होंगे, इनको अपन बोलते हैं क्रिस्टे। क्रिस्टे के बीच में आपको ये स्पेस दिख रहा होगा, इस स्पेस को अपन बोलते हैं इनर चैम्बर। क्या बोलेंगे बेटा? Inner chamber. और इनर चैम्बर में देखो क्या होता है, मैट्रिक्स होता है। इनर चैम्बर में मैट्रिक्स होता है। मैट्रिक्स में देखो डीएनए होता है, राइबोसोम्स होते हैं और आरएनए वगैरह होते हैं। ठीक है, चलो, the two membranes of each mitochondrion are separated by a narrow space called intermembrane space या आउटर चैम्बर, है ना। दोनों मेम्ब्रेन्स के बीच में जो जगह होती है उसको अपन क्या बोलते हैं, आउटर चैम्बर, या उसको अपन इंटरमेम्ब्रेन स्पेस भी बोल सकते हैं। It contains a clear homogeneous fluid. The space between the cristae is called inner chamber और वो फिल्ड होता है एक डेंस फ्लूइड से जिसको अपन बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स। दिस मैट्रिक्स में क्या क्या होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंटली राइबोसोम्स, डीएनए और एक सर्कुलर डीएनए होता है, and certain ions along with lipids, enzymes वगैरह वगैरह। ठीक है, अब देखो मेन काम आता है किसका, mitochondria का। यहाँ शेप समझ लिया, स्ट्रक्चर समझ लिया, कहाँ कहाँ पाया जाता है वो समझ लिया। ठीक है, अब जरा फंक्शन हम देखते हैं कि क्यों आखिर mitochondria को हम power house of the cell बोल रहे हैं। ध्यान से समझना।
तुम सबको पता है कि हम सांस लेते हैं। मैं इस समय आपको पढ़ा रही हूँ, पढ़ाते पढ़ाते भी बेटा मैं सांस ले ही रही हूँ, है ना। सांस लेने का मतलब क्या है? वी डू गैशियस एक्सचेंज, मतलब हम अपनी बॉडी की कार्बन डाइऑक्साइड दे देते हैं सराउंडिंग एयर को, और सराउंडिंग एयर से जो ऑक्सीजन है उसको हम अपनी बॉडी के अंदर ले लेते हैं, है ना। इस समय आप बैठ करके, लेट करके, खड़े होकर के वीडियो देख रहे हो, आप भी क्या कर रहे हो, ये गैशियस एक्सचेंज कर ही रहे हो। ऑक्सीजन आप लगातार क्या कर रहे हो, बाहर से एक्सटर्नल सराउंडिंग से अपनी बॉडी के अंदर ले ही रहे हो। तो मान लो टेंथ में जाकर के, वैसे तो आपको पढ़ना ही है, लेकिन अभी मैं आपको बेसिक बता देती हूँ कि हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो कैसा दिखता है। आ, मान लो ये एक इंसान है, ठीक है, दो नोस्ट्रल्स होती है अपनी यहाँ पर, दो नोस्ट्रल्स है ना, एक नोस्ट्रल जाके खुलेगी एक नेजल कैविटी में, दूसरी खुलेगी जाकर के दूसरी नेजल कैविटी में, ठीक है। तो अभी तुमको साइड व्यू दिख रहा है इंसान का, इसीलिए यहाँ पर तुमको एक ही नोस्ट्रल और उसकी एक ही नेजल कैविटी दिखेगी। पर ये मान के चलो कि दो नोस्ट्रल्स होती हैं, सब लोग चेक भी कर सकते हैं, और दो नेजल कैविटीज होती हैं, ठीक है। चलो यहाँ देखो, तो ये जो पूरी बेटा नेजल कैविटीज हैं दोनों, जिसको आप कॉमनली नेजल पैसेज बोल सकते हो, है ना, नेजल पैसेज, ये पूरा नेजल पैसेज जा करके खुलता है एक स्मॉल ट्यूबुलर पैसेज में, जिसको अपन बोलते हैं फेरिंग्स, ठीक है। फेरिंग्स आगे जाकर के डिवाइड हो जाता है दो ट्यूब्स में। आगे वाली ट्यूब जो होती है, आगे वाली बेटा ट्यूब जो होती है, इसको मुझे ऐसे बनाना चाहिए, हाँ, आगे वाली जो ट्यूब होती है उसको अपन बोलते हैं ट्रैकिया या विंड पाइप भी आप उसको बोलते हैं। अब आगे वाली ट्यूब का तो हमें हिसाब मिल गया है कि इसे अपन बोलते हैं ट्रैकिया या विंड पाइप, बट ये जो पीछे वाली ट्यूब है इसको अपन क्या बोलते हैं? पीछे वाली को बोलते हैं ईसोफेगस या फिर फूड पाइप भी बोल सकते हैं। आप तो इसको ऐसे समझो जैसे कि यहाँ तक आया फेरिंग्स, ठीक है, ये फेरिंग्स, और यहाँ तक आकर के आगे ये दो ट्यूब्स में डिवाइड कर गया। सपोज ये हो गई आगे वाली ट्यूब, ठीक है, और मेरे पास कुछ और है नहीं इसलिए इससे बता रही हूँ, ठीक है। ये हो गई आगे वाली ट्यूब और ये हो गई इसके पीछे वाली ट्यूब। बात समझ में आई? यहाँ तक फेरिंग्स आया और यहाँ से आगे फिर वो दो ट्यूब्स में डिवाइड कर गया, आगे वाली ट्यूब, पीछे वाली ट्यूब। ये जो आगे वाली ट्यूब है बेटा ये है ट्रैकिया, विंड पाइप, और ये जो पीछे वाली ट्यूब है ये है ईसोफेगस, या बोल सकते हो इसको फूड पाइप भी। फिलहाल के लिए हमें अभी ये जो है ना ईसोफेगस, इससे अभी हमें मतलब नहीं है, हमें बात करनी है इस ट्रैकिया की, ठीक है। आगे जाकर के यही ट्रैकिया दो और ट्यूब्स में डिवाइड कर जाता है।
यही ट्रैकिया आगे जाकर के दो और ट्यूब्स में डिवाइड कर जाता है, ठीक है। और फिर क्या होता है, हर एक ट्यूब, हर एक ट्यूब एक लंग में एंटर कर जाती है। हमारे पास दो फेफड़े होते हैं, दो लंग्स है ना, एक ये वाला और एक ये वाला। तो देखो ट्रैकिया या विंड पाइप आगे जाकर के दो और ट्यूब्स में डिवाइड हो गया, एक ये वाली और एक ये वाली। और देखो दोनों ही ट्यूब्स कहाँ चली गई हैं, एक एक लंग के अंदर चली गई है। ये वाली ट्यूब चली गई है एल एल में, मतलब कि लेफ्ट लंग में, और ये वाली ट्यूब आ चुकी है राइट लंग के अंदर, ठीक है। इतना पल्ले पड़ा। ये बहुत ही बेसिक सा तुमको मैंने क्या कर दिया है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो है पूरा समझा दिया है, एकदम बेसिक बेसिक। टेंथ में जाकर के तुम्हें इसका एडवांस फॉर्म देखने को मिलेगा, पढ़ना ही पड़ेगा वहां पर तो तुमको, ठीक है। अब देखो क्या हुआ, हमने अपनी सराउंडिंग एयर से, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से क्या करा, जो ऑक्सीजन है उसको हमने इनहेल किया। तो देखो ये रही ऑक्सीजन, नोस्ट्रल्स के थ्रू कहाँ गई ये ऑक्सीजन, तो हमारी दोनों नेजल कैविटीज़ में मिला करके क्या बोल देते हैं, नेजल पैसेज, ठीक है। तो ये देखो ये ऑक्सीजन ट्रैवल कर रही है कहाँ, ये ऑक्सीजन है बेटा, ठीक है ना, कुछ और मत समझ जाना। चलो ये क्या है, ऑक्सीजन है, ठीक है। तो नोस्ट्रल्स के थ्रू ये सराउंडिंग एयर से कहाँ आ गई, हमारे बॉडी के अंदर आ गई। बॉडी के अंदर भी कहाँ, स्पेसिफिकली हमारे नेजल पैसेज में, ठीक है। अब देखो नेजल पैसेज से ये कहाँ जाएगी ऑक्सीजन, फेरिंग्स में। फेरिंग्स से कहाँ जाएगी, ईसोफेगस में या ट्रैकिया में? अरे भैया ट्रैकिया का दूसरा नाम ही क्या है, विंड पाइप, मतलब यहाँ पर क्या आएगी, हवा आएगी। ईसोफेगस तो फूड पाइप है, वहां पर तो खाना जाएगा, और खाने की अभी हमें बात करनी नहीं है, इसलिए मैंने कहा था कि फूड पाइप से अभी हमें मतलब नहीं है, अभी मतलब अभी हमें मतलब है ट्रैकिया से, ठीक है। तो देखो नेजल पैसेज से कहाँ आ गई ऑक्सीजन, फेरिंग्स में आ गई। फेरिंग्स से कहाँ आ जाएगी, ट्रैकिया में। ट्रैकिया से कहाँ आ जाएगी, इन दोनों ट्यूब्स में। और ट्यूब्स से कहाँ आ जाएगी अल्टीमेटली ऑक्सीजन, दोनों फेफड़ों में आ गई कि नहीं आ गई, लंग्स में आ गई कि नहीं आ गई। अब ये तो सिर्फ हमने मतलब अपना फायदा देखा है, क्या ऑक्सीजन ले ली, अब बदले में कुछ देना भी तो पड़ेगा ना, तब तो ये गैशियस एक्सचेंज बनेगा। एक्सचेंज का मतलब ही क्या होता है कि मेरे पास है डेयरी मिल्क, तुम्हारे फाइव तुम्हारे पास है फाइव स्टार, तो मैंने अपनी डेयरी मिल्क तुमको दी और तुम्हारी फाइव स्टार मैंने रख ली, तो ये हो गया ना चॉकलेट्स का एक्सचेंज। यहाँ पर होगा गैशियस एक्सचेंज। कैसे? सराउंडिंग एयर से हमने ऑक्सीजन ले ली और बदले में उसको कार्बन डाइऑक्साइड दे दी। तो मान लो कि हमारे दोनों लंग्स में क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है। हमारे दोनों लंग्स में क्या है, ये कार्बन डाइऑक्साइड दिख रही है, कार्बन डाइऑक्साइड रेड कलर की बनाई है।
अब ये कार्बन डाइऑक्साइड क्या होगा, फेफड़ों से, लंग्स से बाहर निकलेगी, कहाँ जाएगी? इन दोनों ट्यूब्स के अंदर। इन दोनों ट्यूब्स से जो कार्बन डाइऑक्साइड है अल्टीमेटली कहाँ पहुंच जाएगी? ट्रैकिया में। ट्रैकिया से कहाँ ऊपर आएगी? फेरिंग्स में। फेरिंग्स से कहाँ? नेजल पैसेज में। नेजल पैसेज से कहाँ? अल्टीमेटली नोस्ट्रिल्स के थ्रू बाहर निकल जाएगी सराउंडिंग एयर में। तो ऑक्सीजन ली, कार्बन डाइऑक्साइड दी, हो गया क्या? गैशियस एक्सचेंज, ठीक है। तो कुल मिलाकर के हमारे दोनों लंग्स में ऑक्सीजन आ गई है। अब तुम मुझे बताओ कि इस ऑक्सीजन का क्या होने वाला है। तुमने कहा कि मैम यही तो होता है, अब इसके आगे तो हमें पता ही नहीं है। तभी पता चलेगा ना, रुको तो, वही तो मुझे आपको सिखाना है कि ये जो ऑक्सीजन दोनों ही फेफड़ों में आ चुकी है, अब यहाँ से ऑक्सीजन जिंदगी भर बैठी तो नहीं रहेगी बेटा, ये आगे जाएगी। कहाँ आगे जाएगी? ये हमारे बॉडी के हर एक सेल, हर एक टिश्यू के पास जाएगी। हर एक, मतलब अभी टिश्यू छोड़ दो, अपन अभी पढ़ाई नहीं है, बॉडी का सेल समझ लो। हमारे बॉडी में इतने सारे सेल्स होते हैं, हर एक सेल के पास बेटा ये ऑक्सीजन पहुंचने वाली है। पर कैसे? ऑक्सीजन है कहाँ? लंग्स में। और हमारे बॉडी सेल तो इतने सारे हैं, वो भी कहीं कहीं, मतलब हर जगह। तो ये ऑक्सीजन यहाँ से बॉडी सेल तक कैसे पहुंचेगी? हर एक बॉडी सेल तक ब्लड के थ्रू। बेटा ब्लड क्या है? एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है ना, पूरी बॉडी में फ्लो करता है ब्लड, तो बॉडी के हर एक सेल के पास पहुंचता है ब्लड। तो ब्लड बोलता है कि यार ये जो लंग्स में जो ऑक्सीजन भरी हुई है मुझे दे दो, और जहाँ जहाँ मैं जाता जाऊंगा वहाँ वहाँ बॉडी के सेल्स को ऑक्सीजन सप्लाई करता जाऊंगा। तो मान लो ये क्या है? बॉडी का एक सेल, ये क्या है? एक बॉडी का सेल, ठीक है, और ये उसका माइटोकॉन्ड्रियन है। ये क्यों मैंने बनाया है स्पेसिफिकली अभी आपको पता चलेगा। तो ब्लड ने बोला कि देखो मैं तो इस सेल के पास जा ही रहा हूँ, लंग्स से बोला कि मैं तो इस सेल के पास जा ही रहा हूँ, तुम्हारे पास अगर ऑक्सीजन है तो दे दो, मैं उसको दे दूंगा। तो लंग्स ने बोला ठीक है ले जाओ। तो लंग्स के अंदर जो ऑक्सीजन होती है बेटा वो ब्लड में बैठ करके आ जाती है हर एक बॉडी सेल के लेवल तक। अब देखो ये आ गई ऑक्सीजन, ये आ गई ऑक्सीजन कहाँ? सेल के अंदर, साइटोप्लाज्म में, ठीक है। अब तुम खाना भी तो खाते हो, ना सिर्फ तुम सांस कर लेते हो बेटा, ना सिर्फ तुम ब्रीदिंग करते हो, बल्कि तुम खाना भी तो खाते हो। सपोज तुमने क्या खाया, रोटी खाई है। रोटी में क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट्स, स्टार्च। बॉडी के अंदर जाकर के क्या होता है? उसका डाइजेशन होता है। डाइजेशन मतलब क्या? कॉम्प्लेक्स जो कंपोनेंट है उसको सिंपलर फॉर्म्स में तोड़ना। तो जो रोटी तुमने खाई थी उसमें जो स्टार्च था उसको तोड़ा गया किसमें? ग्लूकोज में। अब वो जो ग्लूकोज है बेटा, तुम्हें पता है कि तुम्हारी एलिमेंट्री कैनाल, या ये समझ लो कि तुम्हारी जो स्मॉल इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है कंप्लीट डाइजेशन, है ना। तो तुम्हारी स्मॉल इंटेस्टाइन में जो स्टार्च का डाइजेशन हुआ है और जो बना है ग्लूकोज, अब वहां से ग्लूकोज जिंदगी भर वहीं तो नहीं बैठा रहेगा। अब ग्लूकोज जैसे कि तुम सपोज तुम्हारी ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है, जैसे तुम्हारी स्मॉल इंटेस्टाइन, और ये क्या है? ये है तुम्हारी ब्लड वेसल जिसमें कि ब्लड फ्लो करेगा, ठीक है। तो अब देखो क्या होगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में जो ग्लूकोज है, स्मॉल इंटेस्टाइन में जो ग्लूकोज है वो ग्लूकोज स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल के थ्रू, इंटेस्टाइन के ल्यूमेन में, कैविटी में जो ग्लूकोज बना है ना कार्ब्स के डाइजेशन के बाद में, ये ग्लूकोज इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल के थ्रू उसको क्रॉस करके कहाँ पहुंच जाएगा? इस ब्लड वेसल के अंदर, मतलब कि ब्लड में। कहाँ था ग्लूकोज? स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, उसकी कैविटी, उसके ल्यूमेन में, उसकी वॉल को क्रॉस करके वो कहाँ पहुंच गया? ब्लड वेसल में, यानी कि ब्लड स्ट्रीम में। अब ब्लड बोलेगा कि भाई मैं तो जा ही रहा हूँ हर बॉडी के सेल के पास, तो जो ग्लूकोज है मेरे अंदर वो मैं बांट दूंगा। तो जैसे ये ब्लड पहुंचा इस बॉडी सेल के पास, इसमें जो ग्लूकोज था वो ग्लूकोज कहाँ आ जाएगा बेटा? सेल के अंदर आ जाएगा। तो अब आप देख सकते हो कि सेल के अंदर दोनों चीज़ें आ चुकी हैं, ऑक्सीजन भी आ चुकी है, ग्लूकोज भी आ चुका है। जो खाना खाया उसमें जो स्टार्च था वो टूटा, उसका डाइजेशन हुआ, क्या बना अल्टीमेटली? ग्लूकोज बना। ग्लूकोज कहाँ पहुँचा? ब्लड स्ट्रीम में, यानी कि ब्लड में। ब्लड से कहाँ आ गया? बॉडी सेल के अंदर आ गया। जो हमने सांस ली, जो हमने गैसेस एक्सचेंज करा, उससे भी ऑक्सीजन जो लंग्स में आई थी अल्टीमेटली वो भी कहाँ गई? ब्लड स्ट्रीम के थ्रू बॉडी सेल में। यानी कि बॉडी सेल में देखो अब ये दोनों ही हैं। अब पता है क्या होने वाला है? अब होने वाला ये है कि ये ऑक्सीजन बोलेगी कि वाह मज़े आ गई, ग्लूकोज है, मैं इसको उठा करके तोड़ दूंगी। तो ग्लूकोज डर जाएगा कि ओ my God ये मैं कहाँ आ गया, ये तो मुझे तोड़ देगी उठा करके। और डर के कारण ग्लूकोज जाकर के छुपेगा कहाँ? mitochondria में या माइटोकॉन्ड्रियन में। आई बात समझ में? ग्लूकोज बोलेगा कि बाप रे ये तो मुझे उठा करके तोड़ देगी, मैं तो जो है जाकर के छुप जाता हूँ। ऑब्वियसली ना उसको डर लग रहा है तो ये जाकर छुपेगा। कहाँ छुपेगा जाकर के? mitochondria में। ये ग्लूकोज डर जाएगा क्यों माय गॉड। तो अब ये जाकर के दौड़ करके छुप जाएगा माइटोकॉन्ड्रियन में या mitochondria में। ऑक्सीजन बोलेगी कि अरे बच्चू मैं क्या माइटोकॉन्ड्रियन या mitochondria में आ नहीं सकती क्या? मैं भी आ सकती हूँ। तो ये ग्लूकोज गया था और उसके पीछे पीछे ऑक्सीजन भी चली गई कहाँ? mitochondria में। साइटोप्लाज्म से तो बच करके ग्लूकोज पहुंच गया था कहाँ? mitochondria में। अब mitochondria से कहाँ और अंदर जाएगा, कहाँ बच सकेगा ऑक्सीजन से? नहीं बच पाएगा। यानी कि जैसे ही mitochondria में ऑक्सीजन पहुंची उसने उठा करके ग्लूकोज को तोड़ दिया, जिसको अपन बोलते हैं ऑक्सीडेशन। और जहां इसने उठा करके तोड़ा बेटा बधाई हो, यहाँ पर पता है क्या होने वाला है? कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी, पानी बनेगा और साथ में बनेगी एनर्जी।
अब समझ में आया कि कौन सी केमिकल रिएक्शंस की बात चल रही थी, कि जो हम खाना खाते हैं, जो हम सांस लेते हैं, अल्टीमेटली हमारे हर एक बॉडी सेल के साइटोप्लाज्म में पहुंच जाता है ग्लूकोज एंड ऑक्सीजन। ग्लूकोज बोलती है कि मैं इसको तोड़ दूंगी, तो ये ग्लूकोज अपना डर जाता है, ये छुपता है कहाँ, mitochondria के अंदर जा करके। ऑक्सीजन बोलती है कि अच्छा मैं नहीं आ पाऊंगी क्या, ऑक्सीजन भी जाती है उसके पीछे पीछे और mitochondria में जा करके, mitochondria में जा करके ये छुपा हुआ था ग्लूकोज, ऑक्सीजन भी वहां पहुंचती है और जैसी पहुंची mitochondria के अंदर, ऑक्सीजन उठा करके तोड़ देती है ग्लूकोज को, ब्रेक डाउन कर देती है ग्लूकोज का, जिसको अपन ऑक्सीडेशन भी बोलते हैं। और जैसे ही ब्रेक डाउन हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड बना, पानी बना और निकली ढेर सारी एनर्जी। और इसी एनर्जी को फिर स्टोर किया जाता है एटीपी मॉलिक्यूल्स के अंदर। और फिर जब भी सेल में एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी किसी ना किसी केमिकल एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए ताकि ऑर्गेनिज्म जिंदा रहे, तो एटीपी मॉलिक्यूल्स को बोलते हैं कि इधर आओ, तुम्हारे पास एनर्जी है ना, हमको दो। तो एटीपी को अपन क्या बोलते हैं, energy currency of the cell, क्योंकि उसमें क्या है, एनर्जी करेंसी। और इसीलिए mitochondria को हम क्या बोलते हैं, power house of the cell, कि भैया सेल के अंदर जो एनर्जी का जो सोर्स है, एनर्जी का जो घर है, जहाँ पर एनर्जी बनेगी, जहाँ पे एनर्जी सिंथेसाइज होगी, वो कहाँ है, mitochondria में। ठीक है, पल्ले पड़ गई बात कि ग्लूकोज और ऑक्सीजन दोनों पहुंचेंगे कहाँ, सेल के साइटोप्लाज्म से mitochondria के अंदर। वहां पर उठा करके ऑक्सीजन तोड़ देगी ग्लूकोज को, जिसको अपन बोलते हैं ऑक्सीडेशन। ठीक है, और इस ऑक्सीडेशन से क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा, पानी बनेगा और साथ में निकलेगी एनर्जी, ढेर सारी एनर्जी। और वही एनर्जी फिर एटीपी मॉलिक्यूल्स में स्टोर कर दी जाएगी। फिर जब भी सेल को किसी भी केमिकल एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए एनर्जी चाहिए होगी, उसी एटीपी मॉलिक्यूल से एनर्जी को डिराइव कर लिया जाएगा। अब आ जाओ फंक्शंस पढ़ लेते हैं। mitochondria जो मैंने पढ़ाया ना वही है, बस एक बार रीड कर लेते हैं। Mitochondria are the main seat of cellular respiration. ये जो हुआ है ना बेटा, ग्लूकोज को तोड़ना ताड़ना, ये पूरी जो प्रोसेस है उसको अपन क्या बोलते हैं, सेलुलर रेस्पिरेशन बोलते हैं। ये एंटायर प्रोसेस को अपन क्या बोलते हैं, सेलुलर रेस्पिरेशन बोलते हैं। इसके भी कुछ कुछ स्टेप्स होते हैं, लेकिन आप नाइन्थ में हो इसीलिए मैं नहीं पढ़ा रही हूँ। बाकी हाँ, इस प्रोसेस को अपन क्या बोलेंगे, सेलुलर रेस्पिरेशन बोलेंगे। यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि जो mitochondria है ना, ये क्या है, मेन सीट है सेलुलर रेस्पिरेशन की। They use molecular oxygen and bring about stepwise oxidation of foodstuffs जैसे कि carbohydrates present in the cells to obtain carbon dioxide and water. Oxidation जो होता है फूड कंपोनेंट्स का बेटा, उससे निकलती है energy which is temporarily stored to form high energy ATP molecules. ATP is used to bring about energy requiring activities of the cell. On this account, जो mitochondria है और often described as power house of the cell या storage batteries of the cell. And ATP को अपन क्या बोलते हैं, energy currency of the cell.
ठीक है, तो जो भी हमने खाना खाया है सेल के अंदर गया साइटोप्लाज्म में, है ना, जैसे कि ग्लूकोज वगैरह, ऑक्सीजन भी आ गई, तो दोनों गए कहाँ, mitochondria में, उठा करके ऑक्सीजन ने तोड़ दिया ग्लूकोज को, जिसको अपन क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन बोलते हैं। और इस फूड के ऑक्सीडेशन से क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड और पानी तो बनेगा ही बनेगा, साथ में निकलेगी एनर्जी जो कि जाके स्टोर हो जाएगी कहाँ, एटीपी मॉलिक्यूल्स के अंदर। क्लियर हुआ? चलो, so this is all about mitochondria बेटा। mitochondria के बारे में इतना ही हमें पढ़ना था। एक काम करते हैं ना, लगे हाथ एनसीईआरटी भी रीड कर ही लेते हैं। देखो एनसीईआरटी क्या बोलती है mitochondria के बारे में, फिर अपन बात करेंगे Lysosomes की। Lysosomes का कॉन्सेप्ट बहुत ही बेसिक सा है, पाँच मिनट के अंदर हो जाएगा। Mitochondria are known as the power house of the cell. Mitochondria have two membrane coverings. The outer membrane is porous while the inner membrane is deeply folded. These folds increase the surface area for ATP generating chemical reactions. ये जो क्रिस्टे होते हैं ना बेटा, अल्टीमेटली वहीं पर क्या होने वाला है, केमिकल रिएक्शंस होने वाली हैं ताकि एटीपी जनरेट हो। The energy required for various chemical activities needed for life is released by mitochondria in the form of ATP molecules. देखो कितनी बड़ी बात बोल दी एनसीईआरटी ने कि जो एनर्जी चाहिए होती है केमिकल uh, एक्टिविटीज को परफॉर्म करने के लिए ताकि लाइफ जो है ना वो बनी रहे, जिंदा रहे organism, it is released by mitochondria in the form of ATP molecules. ATP is known as energy currency of the cell. The body uses energy stored in ATP for making new chemical components and for mechanical work. Mitochondria are strange organelles in the sense that they have their own DNA ribosomes. Therefore, mitochondria are able to make some of their own proteins. याद करो क्या होता है, डीएनए के ऊपर स्पेसिफिक सेगमेंट्स होते हैं जिनको अपन क्या बोलते हैं, जीन्स। जीन्स क्या करते हैं, प्रोटीन्स बनाते हैं। तो mitochondria थोड़े से अलग हैं, क्यों? क्योंकि उनके पास उनका खुद का डीएनए, आरएनए, राइबोसोम्स होते हैं उनके पास, जिसके कारण वो अपना कई हद तक प्रोटीन्स खुद ही बना लेते हैं। अपना डीएनए, आरएनए और राइबोसोम्स होने का क्या मतलब निकलता है कि mitochondria अपने प्रोटीन्स कई हद तक खुद ही बना लेते हैं, न्यूक्लियस पे ज़्यादा डिपेंड करने की उनको ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, चलो अब हम बात कर लेते हैं किसकी, Lysosomes की। आ जाओ। अब ये Lysosomes होते हैं क्या है यार? ये कुछ नहीं, मेम्ब्रेन बाउंड छोटे छोटे से वेसाइकल्स होते हैं। ये दिख रहा है आपको? ये ये क्या है? ये एक मेम्ब्रेन बाउंड कटोरी ही तो है, नॉट कटोरी, बॉक्स ही तो है, डब्बा ही तो है मेम्ब्रेन से बंधा हुआ। तो ये एक मेम्ब्रेन बाउंड वेसाइकल है जिसके अंदर पता है क्या होते हैं, हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स, यानी कि डाइजेस्टिव एंजाइम्स। ये दिख रहा है, ये एंजाइम्स ये सब भरे होते हैं। अब ये जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स है बेटा, क्या क्या चीज़ों को डाइजेस्ट कर सकते हैं? तो इसके अंदर के एंजाइम्स डाइजेस्ट कर सकते हैं कार्ब्स को, फैट्स को, प्रोटीन्स को एंड न्यूक्लिक एसिड्स को, जैसे डीएनए, आरएनए वगैरह हो गया। तो सेल के साइटोप्लाज्म में, ऐसा समझ लो कि सेल के साइटोप्लाज्म में, जैसे कि ये सेल है, ये पूरा उसका साइटोप्लाज्म है, दिस इज पूरा साइटोप्लाज्म। मेरा जो साइटोप्लाज्म है वो थोड़ा सेल के बाहर निकल रहा है, तुम मत निकालना, ठीक है। और इसके साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं कुछ मेम्ब्रेन बाउंड डब्बे, ये दिख रहे हैं, ये मेम्ब्रेन बाउंड डब्बे। इन डब्बों के अंदर भरे होते हैं डाइजेस्टिव एंजाइम्स, और बस इन्हीं मेम्ब्रेन बाउंड डब्बे जिनके अंदर भरे होते हैं ढेर सारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स, इन्हीं को हम बोल देते हैं क्या बेटा, lysosomes, और कुछ नहीं। So lysosomes are membrane bound vacuolar organelles responsible for the intracellular digestion. क्या मतलब हुआ अभी बता, बताती हूँ मैं। इन द यूकैरियोटिक सेल्स, देखो ग्रीक वर्ड लाइसिस का मतलब क्या होता है, डिसोल्यूशन, सोमा का मतलब क्या होता है, बॉडी। तो ये कुछ ऐसी छोटी छोटी सी स्फेरिकल बॉडीज हैं जो हर चीज़ को अपने अंदर घोलने के लिए, डाइजेस्ट करने के लिए सक्षम होती हैं। क्यों? क्योंकि इनके अंदर भरे होते हैं हर चीज़ को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स, हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स, ठीक है। कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? The lysosomes practically occur in all the animal cells, protozoans, fungal and certain plant cells. Prokaryotes and mature, वही अपनी जो मैमेलियन आरबीसीज हैं उनमें नहीं होते lysosomes. In general they are less prevalent in plant cells than in animal cells. अब ये बने कहाँ से होते हैं, इनका ओरिजिनेट ये कहाँ से होते हैं? तो इसके पीछे बेटा आप बोल सकते हो कि हाथ है दो Cell Organelles का, जिनको अपन ने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था, E R and Golgi body. याद करो मैंने आपको तब भी पढ़ाया था कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का जो रफ वाला पार्ट होता है, मतलब R E R, rough endoplasmic reticulum, वो प्रोटीन सिंथेसिस में इन्वॉल्व होता है, ठीक है। एक्चुअली बेटा ये जो एंजाइम्स होते हैं ना, एंजाइम्स ये होते क्या हैं? ये प्रोटीन्स ही तो होते हैं। सारे प्रोटीन्स एंजाइम्स नहीं होते हैं, लेकिन सारे एंजाइम्स प्रोटीन्स होते हैं। तो आर ई आर जो होता है वो बेसिकली क्या करता है, प्रोटीन सिंथेसिस में इन्वॉल्व होता है, ठीक है। वो प्रोटीन बनाता है और उसी प्रोटीन को कुछ वो मेम्ब्रेन में पैक कर करके जो है ना भेज देता है किसको, अ, मतलब, अ, ई आर के ल्यूमेन से बाहर। फिर इसके बाद में वो जो ट्रांसपोर्ट वेसाइकल्स होते हैं वो कहाँ जाते हैं, फिर गोल्जी बॉडी के सिस फेस के पास जाते हैं। सिस फेस क्या करेगा, गोल्जी बॉडी को, अ, गोल्जी बॉडी का उन वेसाइकल्स को गोल्जी बॉडी के अंदर ले लेगा। गोल्जी बॉडी क्या करेगा, उन वेसाइकल्स के अंदर जो प्रोटीन्स भरे हुए हैं उनको वो सबसे पहले अलग-अलग करेगा, सॉर्टिंग करेगा, फिर कुछ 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 मॉडिफिकेशन करेगा। तो कुछ प्रोटीन्स को बेटा वो मॉडिफाई करके क्या करता है, एंजाइम्स का रूप दे देता है। आई बात समझ में? मेन जो रॉ मटेरियल था वो कहाँ बना था, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, स्पेसिफिकली आर ई आर में। प्रोटीन्स तो वहीं बने थे, वो प्रोटीन्स मेम्ब्रेन में पैक कर करके ई आर के बाहर फेंक दिए गए। ई आर से फिर वो कहाँ गए, ट्रांसपोर्ट वेसाइकल्स, वो गए गोल्जी बॉडी के सिस फेस पर। सिस फेस ने क्या करा, उन वेसाइकल्स को अपने अंदर ले लिया, कहाँ, गोल्जी बॉडी के अंदर। गोल्जी बॉडी ने क्या करा, उन वेसाइकल्स के अंदर जो, जो भरे हुए प्रोटीन्स थे उनको अलग अलग किया, फिर कुछ कुछ मॉडिफिकेशन किया और कुछ प्रोटीन्स को, कुछ प्रोटीन्स को उसने मॉडिफाई कर दिया किसमें, एंजाइम्स में। फिर इन एंजाइम्स के ऊपर मेम्ब्रेन की कवरिंग लगाई गई, इन एंजाइम्स के ऊपर मेम्ब्रेन की कवरिंग लगाई गई और फिर वो वेसाइकल्स बन गए। और फिर वो वेसाइकल्स गोल्जी बॉडी के ट्रांसफेस के थ्रू कहाँ आ गए, बाहर आ गए, साइटोप्लाज्म में आ गए। तो वो जो बेटा वेसाइकल्स थे ना, मेम्ब्रेन बाउंड वेसाइकल्स, जिनके अंदर ये डाइजेस्टिव एंजाइम्स भरे होते हैं, अरे उन्हीं को तो बोल देते हैं Lysosomes. Lysosomes कोई बड़ी बात है ही नहीं। तुम तो ये समझ लो कि ईआर ने जो प्रोटीन बनाया और गोल्जी बॉडी ने जो उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके पैक करके वेसाइकल के फॉर्म में बाहर फेंक दिया साइटोप्लाज्म में, वही है लाइसोसोम। कि प्रोटीन्स बनाए आरईआर ने, गोल्जी बॉडी के अंदर आ गए सिस फेस से, गोल्जी बॉडी ने क्या करा, प्रोटीन्स को अलग अलग करा, मॉडिफाई करा, कुछ प्रोटीन्स को उसने क्या करा, मॉडिफाई कर दिया एंजाइम्स में, उन्हीं एंजाइम्स के ऊपर क्या करा, मेम्ब्रेन की कवर, कवरिंग लगा दी और कवरिंग लगा लगा करके ट्रांसफेस से बाहर निकाल दिया, मतलब कि ट्रांसपोर्ट वेसाइकल्स बन गए। और उन्हीं मेम्ब्रेन बाउंड ट्रांसपोर्ट वेसाइकल्स में भरे होते हैं डाइजेस्टिव एंजाइम्स और उन्हीं को अपन बोल देते हैं Lysosomes. खत्म बात। तो Lysosomes अराइज फ्रॉम, मतलब अराइज कहां से होते हैं, गोल्जी बॉडी से। Their membrane और जो उनके हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स है बेटा, वो कहाँ सिंथेसाइज होते हैं, आरईआर में। सिंथेसाइज कहाँ हुए हैं, आरईआर में। रिलीज कहाँ से हुए, गोल्जी बॉडी से, ठीक है। And are transported in the transport vesicle to the Golgi complex for modification and further packaging. Secretory vesicles filled with lysosomal enzymes bud off from the Golgi complex as primary lysosomes. ठीक है, चलो स्ट्रक्चर कैसा होता है इनका, टाइनी स्फेरिकल स्ट्रक्चर होता है, साइटोप्लाज्म में फैले रहते हैं। Each lysosome is bounded by a single unit membrane. जैसे कि अपन अपन ने देखा था mitochondria की जो कवरिंग होती थी वो डबल मेम्ब्रेन वाले, ये सिंगल मेम्ब्रेन वाले होते हैं, ठीक है। It contains densely filled granular fluid अंदर। The latter consist of, मतलब वही जो फ्लूइड है उसमें क्या होता है, हाइड्रोलिटिक यानी कि digestive enzymes which are capable of digesting all the organic materials. There are different set of enzymes in different lysosomes. Their membrane prevents the lysosome. अच्छा, दिमाग लगाने वाली बात है, जैसे कि मैंने बोला कि देखो बेटा ये क्या है, एक डब्बा है, डब्बे की ये कवरिंग है और इसके अंदर क्या है, ढेर सारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं जो पूरे के पूरे ऑर्गेनिक मैटर को क्या कर सकते हैं, डाइजेस्ट कर सकते हैं, फैट्स, लिपिड्स, प्रोटीन, सब कुछ को क्या कर सकते हैं, डाइजेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, ये डब्बा है कहाँ, ये डब्बा है सेल के अंदर। सेल के अंदर कहाँ, साइटोप्लाज्म में। साइटोप्लाज्म में तो बेटा खुद ही तरह तरह का ऑर्गेनिक मटेरियल है, कार्ब्स हैं, प्रोटीन्स हैं, ये हैं वो हैं। इसका मतलब ये है कि सेल का साइटोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म में जो ऑर्गेनिक कंटेंट है, जो अलग अलग तरह के मटेरियल्स हैं, वो सब चीज़ें इन डाइजेस्टिव एंजाइम्स से प्रोटेक्टेड हैं। किसके कारण? तो ये जो डब्बे की जो मेम्ब्रेन है, जो कवरिंग है, वही कवरिंग क्या कर रही है, अंदर के डाइजेस्टिव एंजाइम्स को डब्बे के बाहर नहीं आने दे रही है। यानी कि ये जो लाइसोसोम है ना बेटा, इसकी जो कवरिंग है, सिंगल कवरिंग, ये कवरिंग अंदर के डाइजेस्टिव एंजाइम्स को साइटोप्लाज्म में नहीं आने देती है। अदरवाइज क्या होगा भाई, ये तो डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं, इनको तो सिर्फ क्या करने से मतलब है, डाइजेस्ट करने से मतलब है। फिर वो सेल के ही अंदर का सामान क्यों ना हो, ये तो कर डालेंगे डाइजेस्ट उठा करके। तो ऐसा ना हो, इसीलिए ये मेम्ब्रेन बोलती है कि नहीं भैया नहीं, इन डाइजेस्टिव एंजाइम्स को साइटोप्लाज्म के साथ मिक्स नहीं होने देना, अदरवाइज क्या होगा, मान लो कि कभी अगर ये, ये जो मेम्ब्रेन है, ये जो मेम्ब्रेन है, ये कभी फट गई, रप्चर हो गई एक्सीडेंटली, तो पता है क्या होगा, अंदर के डाइजेस्टिव एंजाइम्स बाहर आ जाएंगे और बाहर आकर के क्या करेंगे, साइटोप्लाज्म के पूरे कंटेंट को उठा करके डाइजेस्ट कर मारेंगे। तो आप बोलोगे मैम ऐसे तो सेल मर जाएगा। एग्जैक्टली, सेल मर जाएगा, तभी तो इनको अपन क्या बोलते हैं, सुसाइडल बैग्स बोलते हैं हमारे सेल के। एक्चुअली क्या होता है, जब कभी मान लो किसी पैथोजन ने आकर के सेल में जो है ना इन्फेक्शन कर दिया है, ठीक है, अब सेल ये सोचेगा कि यार मैं तो मर ही रहा हूँ, है ना, मेरे कारण ऐसा ना हो कि आसपास के सेल भी मर जाएं, तो मैं काम करता हूँ, मैं सुसाइड कर लेता हूँ। और वो बोलता है लाइसोसोम, lysosomes की मेम्ब्रेन्स को कि तुम लोग फट जाओ, अंदर के डाइजेस्टिव एंजाइम्स को बाहर निकालो, ताकि बाहर आकर के वो डाइजेस्टिव एंजाइम्स साइटोप्लाज्म के पूरे कंटेंट को, जो पैथोजन है उन सबको मार डाले और अल्टीमेटली सेल की डेथ हो जाए, ताकि जो आसपास के जो सेल्स हैं उनमें इन्फेक्शन ना हो, कम से कम वो ना मरे। तो सेल खुद ही कभी-कभी क्या करता है, सुसाइड कर लेता है for the sake of other cells, neighbouring cells, ठीक है। और इसलिए इनको अपन क्या बोलते हैं, सुसाइडल बैग्स, ठीक है। So the membrane prevents the enzymes from escaping into the cytoplasm and destroying it. If the membrane of lysosome happens to get ruptured, जो एंजाइम्स होते हैं लाइसोसोम के वो <laughs> डाइजेस्ट कर लेंगे क्या, सेल के ही अंदर के कंटेंट को, और इससे क्या होगा, सेल की डेथ हो जाएगी। So lysosomes are called suicidal bags, suicide bags of the cell, ठीक है। चलो अब बस इनके फंक्शन ही है, ज़्यादा कुछ तो है नहीं। Next, digestion of useful materials. आपको याद होगा हमने जब, अ, एंडोसाइटोसिस की बात करी थी, है ना, बल्क ट्रांसपोर्ट में एंडोसाइटोसिस और एक्सोसाइटोसिस कि जब बल्क अमाउंट में या लार्ज मॉलिक्यूल्स सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके सेल के अंदर आते हैं, है ना, लार्ज अमाउंट में या लार्ज मॉलिक्यूल्स जब सेल के अंदर आते हैं सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके, उसको अपन क्या बोलते हैं, बल्क ट्रांसपोर्ट बोलते हैं। एंडोसाइटोसिस भी दो तरह का होता है, एंडोसाइटोसिस भी दो तरह का होता है, एक होता है पीनोसाइटोसिस, एक होता है पीनोसाइटोसिस और एक होता है फेगोसाइटोसिस। पीनोसाइटोसिस का मतलब क्या होता है? सेल ड्रिंकिंग, कि कोई लिक्विड मोस्ट प्रोबेबली जो पानी है वही क्या हो रहा है, सेल के अंदर आ रहा है। फेगोसाइटोसिस का मतलब क्या है कि कोई सॉलिड पार्टिकल या मॉलिक्यूल जो है सेल के अंदर आ रहा है, चाहे पानी सेल के अंदर आए पीनोसाइटोसिस से या कोई सॉलिड मटेरियल अंदर आए सेल के फेगोसाइटोसिस के थ्रू, अल्टीमेटली कुछ ना कुछ तो देखो यहाँ पर देखो सेल के अंदर आ ही रहा है। कहाँ? ये देखो ये बन गया क्या, फूड फूड वैक्यूल। वैक्यूल मतलब क्या, जिसमें कुछ ना कुछ स्टोर हो, है ना। तो चाहे पीनोसाइटोसिस हुआ हो चाहे फेगोसाइटोसिस हुआ हो, कुछ ना कुछ तो लिक्विड या सॉलिड आ ही रहा है सेल के अंदर। सेल के अंदर कहाँ, तो ये देखो इस वैक्यूल में आकर के वो चीज़ पैक हो जाती है, है ना। अब इसके अंदर जो भी सामान है उसका डाइजेशन करना ज़रूरी है। तो क्या होता है, ये आते हैं देखो Lysosomes, डाइजेस्टिव एंजाइम्स अपने लेकर के, ये बोलते हैं कि अरे देखो फूड वैक्यूल भरा है, इसके अंदर कुछ खाना है, कुछ लिक्विड है, उसे आकर के हमें डाइजेस्ट करना है। तो वह जो डाइजेस्ट करते हैं, तो ये Lysosomes आते हैं और इस फूड वैक्यूल के ऊपर आकर के चिपक जाते हैं। Lysosomes आते हैं और इस फूड वैक्यूल के ऊपर आकर के चिपक जाते हैं और अपने डाइजेस्टिव एंजाइम्स को ये रिलीज कर देते हैं वैक्यूल के अंदर। तो ऑब्वियसली क्या होने वाला है, वैक्यूल के अंदर जब डाइजेस्टिव एंजाइम्स आएंगे तो वैक्यूल के अंदर जो भी सामान भरा होगा ना बेटा, जो भी मटेरियल होगा, उस मटेरियल का डाइजेस्टिव एंजाइम्स अच्छे से उसका डाइजेशन कर देंगे। इसीलिए बोला जा रहा है क्या, यूजफुल मटेरियल्स का डाइजेशन कौन करते हैं, हमारे Lysosomes. आई बात समझ में कि जो भी सेल के अंदर खाना आया है, पानी आया है, अल्टीमेटली कहाँ है वो, देखो फूड वैक्यूल के अंदर ट्रैप्ड है। अब उसका डाइजेशन होना ज़रूरी है, तो कौन करेंगे, Lysosomes आएंगे, चिपक जाएंगे फूड वैक्यूल के ऊपर, अपने डाइजेस्टिव एंजाइम्स को रिलीज कर देंगे, वो एंजाइम्स जाकर के क्या करेंगे, वैक्यूल के अंदर जो भी खाना पीना है उसको उठा करके डाइजेस्ट कर देंगे। The organic substances, food particles taken up by the cell in vacuoles, pinosomes या phagosomes from the environment are digested in the lysosomes. It is called intracellular digestion, कि सेल के अंदर हो रहा है ना डाइजेशन, इसलिए इंट्रासेलुलर डाइजेशन। ये देखो ये आया फूड पार्टिकल, ये देखो फूड वैक्यूल के अंदर आ गया फूड पार्टिकल, ये देखो ये आ रहे हैं Lysosomes, और ये देखो ये आकर के चिपक गए इसके साथ। डाइजेस्टिव एंजाइम्स ने क्या करा, फूड वैक्यूल के अंदर जो खाना था उसको डाइजेस्ट कर दिया, न्यूट्रिएंट्स बाहर आ जाएंगे, जो वेस्ट होगा वो एक्सोसाइटोसिस के थ्रू बाहर निकल जाएगा।
Okay, digestion of harmful materials. अभी था क्या, यूजफुल मटेरियल्स का डाइजेशन, जिसको अपन बोलते हैं इंट्रासेलुलर डाइजेशन। अब यहाँ पर आ रहा है कि जो हार्मफुल सब्सटेंसेस या जो मटेरियल्स होते हैं उनका भी उठा करके डाइजेशन कर देते हैं कौन, हमारे lysosomes. The lysosomes dispose of the foreign particles, virus, bacteria, toxic molecules by hydrolyzing them in WBCs. जो आपको पता ना कि हमारी बॉडी का एक डिफेंस सिस्टम होता है जिसको अपन बोलते हैं इम्यून सिस्टम। कौन बनाता है इम्यून सिस्टम? हमारे WBCs, white blood cells. तो जैसे ही हमारे ब्लड में कोई पैथोजन घुसने की कोशिश करता है, जैसे कि बैक्टीरिया आ गया है ना, कोई टॉक्सिक मॉलिक्यूल आ गया, कोई वायरस आ गया, तो जो हमारे डब्ल्यू बी सीज होते हैं वो बोलते हैं कि ये देखो कोई फॉरेन पैथोजन आया है बॉडी में इन्फेक्शन कॉज करने के लिए, इसको तो हम छोड़ेंगे नहीं। तो जो हमारे डब्ल्यू बी सीज होते हैं, हमारे जो वाइट ब्लड सेल्स होते हैं, उनके अंदर भी क्या होते हैं, Lysosomes होते हैं। और वो जैसे ही देखते हैं कि देखो ब्लड में कोई पैथोजन आया है, तुरंत जाकर के क्या करेंगे डब्ल्यू बी सीज सबसे पहले उसको अंदर लेंगे, मतलब फेगोसाइटोसिस करेंगे। भाई किसी भी चीज़ को डाइजेस्ट करना है तो सबसे पहले सेल को उसको अपने अंदर लेना पड़ेगा ना। तो डब्ल्यू बी सीज क्या करते हैं, जैसे कि ये डब्ल्यू बी सी है, ये देखेगा कि ब्लड में ये देखो पैथोजन है, तो ये डब्ल्यू बी सी जाएगा और जा करके सबसे पहले इस पैथोजन को वो अपनी बॉडी के अंदर ले लेगा फेगोसाइटोसिस के थ्रू। फिर इसके पास जो Lysosomes होंगे वो जाकर के चिपक जाएंगे और अंदर जो भी पैथोजन है उसको जाकर के डिस्ट्रॉय कर देंगे अपने डाइजेस्टिव एंजाइम्स की मदद से। तभी तो इन्फेक्शन नहीं हो पाते हमको तरह तरह के। So the lysosomes dispose of foreign particles, this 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 is called natural defence of the body, a characteristic of higher animals, जैसे कि अपन, ठीक है। ये देखो किस तरीके से हो रहा है digestion. Next, digestion of unwanted materials, की जिसकी सेल में जरूरत नहीं है। Lysosomes also remove the dead cells and debris that accumulate at the site of injury by digesting them and thus make a way for their replacement. अब सपोज क्या हुआ है कि चोट वगैरह लग गई थी, है ना, और तो जहाँ पर चोट लगी वहाँ के जो सेल्स हैं वो डैमेज हो गए, ठीक है, कुछ कचरा वचरा है, डेब्रिस है, तो जो Lysosomes हैं वो बोलेंगे कि यार देखो ये जो साइट ऑफ इंजरी है, है माना कि यहाँ पर चोट लगी, माना कि यहाँ पर सेल्स मतलब डेथ हुई सेल्स की, है ना, अब डेड सेल्स पड़े, तो भाई इन डेड सेल्स को हटाना पड़ेगा ना, तब जाकर के तो इनकी जगह पे नए अच्छे वाले सेल्स आ पाएंगे। तो Lysosomes क्या करते हैं, जा करके जो डेड सेल्स है, जो कचरा कूड़ा, जो डेब्रिस है, उसको जा करके वहाँ से हटा देंगे, ताकि नए सेल्स के लिए, लिविंग सेल्स के लिए वहाँ पर जगह बन जाए। तो इसलिए ये natural scavengers and cellular house keepers का भी काम करते हैं कि जहाँ पर साइट ऑफ इंजरी है वहाँ पर जो भी डेड सेल्स है, जो भी डेब्रिस है, उसको वहाँ से हटाने का काम किसका होता है, इन्हीं का होता है।
अब आ जाओ एनसीईआरटी क्या बोलती है वो भी देख लेते हैं। Structurally, lysosome, structurally, lysosomes are membrane bound sac filled with digestive enzymes. These enzymes are made by RER. कौन बनाता है? RER. Lysosomes are a kind of waste disposal system of the cell. These help to keep the cell clean by digesting any foreign material as well as the worn out cells. मतलब कि वो, अच्छा, worn out, जैसे कि कुछ cell organelles हैं बेटा, ठीक है, आ, वो काम कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं, अब वो बूढ़े हो गए हैं। अब ऑब्वियस सी बात है बेटा, जो बूढ़े जो Cell Organelles हैं वो उतने अच्छे से काम नहीं कर पाएंगे। जैसे कि देखो अपने आप ही रिटायरमेंट की एक एज होती है 60 या 62, है ना, कि 60 की उम्र के बाद इंसान को रिटायर होना ही पड़ता है, क्योंकि 60 की उम्र के बाद बोलते हैं ना कि काम करने की एफिशिएंसी कम हो जाती है। भाई जो 24 साल का लड़का कर सकता है वो 60 साल का इंसान तो कर नहीं सकता। ताकि तो फिर क्या होता है कि जो 60 साल का बंदा हो जाता है उसको बोलते हैं कि भैया अब आप घर पे बैठिए, पेंशन रखिए, है ना, और आपकी जगह पे एक नया यंग पर्स बंदा आ जाएगा काम करने के लिए, ताकि वो ज़्यादा एफिशिएंसी के साथ काम कर सके। तो ये रिप्लेसमेंट बेटा क्या है, दुनिया का रिवाज है। तो हमारे सेल में भी क्या है, तरह तरह के Cell Organelles हैं, कभी कभी काम करते हुए ख़राब हो जाते हैं या डैमेज हो जाते हैं या बूढ़े हो जाते हैं, पुराने हो जाते हैं। तो उनको रिप्लेस करने के लिए Lysosomes जो हैं वो काम आते हैं। Lysosomes बोलते हैं कि भैया ये जो सेल ऑर्गेनल है ये तो बूढ़ा हो गया, अब ये काम नहीं कर पा रहा है, तो इसको हटा करके नया सेल ऑर्गेनल आना चाहिए। तो नए सेल ऑर्गेनल की जगह बनाने के लिए पुराने सेल ऑर्गेनल को जाकर के लाइसोसोम डाइजेस्ट कर देता है, इसलिए बोला गया है waste disposal system. Foreign materials entering the cell such as bacteria या food as well as old organelles end up in the lysosomes, which break complex substances into simpler substances. Lysosomes are able to do this because they contain powerful digestive enzymes capable of breaking down all the organic material. During the, the, the disturbance in cellular metabolism, for example, when the cell gets damaged, lysosomes ही फट जाते हैं ताकि सेल को ही वो उठा करके डाइजेस्ट कर दे। Thus, they are known as suicide bags of the cell. ठीक है, तो बेटा आज के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में, और अगले सेशन में हम क्या करेंगे, अगले सेशन में हम इन दोनों के ऊपर कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे, ताकि इन दोनों ही टॉपिक्स का जो कॉन्सेप्ट है वो तुम्हारे दिमाग में फिक्स हो जाए। तो अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए keep learning with definitesuccess Pathshala. Bye bye, have a great day.